हेलो दोस्तों वेलकम टू टेक्निकल कंपर्टिशन वेरियस ऑनलान यूट्यूब चनल मित्रों हमारे टेक्निकल कंपर्टिशन वेरियस ऑनलान यूट्यूब चनल में आप सभी मित्रों का स्वागत है मित्रों आज हम लोग कोरोना वायरेस से सम्बांधित सम्बांधित तथ करेंगे जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है तो पिलिज अभी तक आप लोगों ने अपने टेक्निकल कमपरिशन वेरियस को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बगल में बेल आइकन होगा एक बेल आइकन होगा उस पर एक वार प्रेश कर ले ताकि जितना भी अपडेट्स नोटिफिकेशन आया आप लोगों प्रभाइड हो जाए और आप लोग कलास रोज दखिए पूरे वीडियो दखिए पसंद आया तो लाइक कीजिएगा ना पसंद आया तो डिसलाइक मत कीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी भाइद कर रहे हैं कनाडा के दोन्स म 맡री है उनका पतनी पोजेटी पाया गया है क्लोंआ वायरिस में और भारतमे बात क्रेतsem अभी तक कि इस लभ्यड में पोजिटीव अजना थाक्स दर एक से बटर अभी दो हो गया में कि लोएक और एक एक और दो कि मिझतिः हो करोना वायरस के चलते मित्रों एक पलस एक अभी तक भारत में लगभग दो की मिर्थी हो गई है मित्रों भारत में और जहां तक बात करें यह यह जो है आकरा चोहतर यह बढ़कर असी के आसपास पहुंच चुका है और दो की मिर्थी हो गई है मित्रों और बात करते हैं भारत में फिरहाल असी लोग यहां पर असी आप लोग कर लिजेगा मित्रों भारत में अभी तक लगभा असी लोग इस वारेस यानि करोना वारेस संक्रम में था है और इसके प्रसार को रोखने के लिए देली सहित कुछ अन जगों पर स्कूल कॉलेज तथा सिन अर्वी सिनेमा घर स्कूल कॉलेज सबबंद रहेगा कि तो चैड़ों 31 मार्ज तक क्रोना वारेस के चलते सबहें स्कूल कॉलेज स्नेमा घर बन रहेंगे और एwereports भी बन रहे जिने स्वस्थ होने के बाद पिछले महें अस्पताल से छूटी दे दी गई है नेक्स्ट बात करते हैं मित्रो मंत्राले ने राज ये वर आकरे बताते हुए कहा कि दिली में गुरु वार्तक करोना वारे से 6 मामले सामने आ चुके हैं जबकि उत्तर परदेश में 11 लोग इसस मामले सामने आ चुके हैं जिन में वे तीन लोग भी सामिल है जिने पिछली महेंने इलाज के बाद छूटी दे दी गई थी केंद्रिय स्वास्त मंत्राले ने गुरु वार को कहा कि देश में कूल 14 नए मामलों की पुष्टी हुई है जिन में से 9 महराष्ट्रा में हैं संक्रमन का प्रसार होने के मंद्य नजर केंद्र ये हेलफ लाइन नंबर 01123978046 यानिकी 01123978046 शुरू किया है इसके अलावा 15 राज्य और केंद्र सासित प्रदेश में भी हेलफ लाइन नंबर शुरू किया है तो मित्रों आप लोग पिलीज ये नंबर नोट्स कर लिज कर दिजिएगा ये हेल प्लान नंबर है जो कि केंद्रिय सरकार ने लौंच किया है नेक्ष्ट बात करते हैं 36 गड़ सरकार ने करोना वायरेस से बचाव के लिए राज्य में परिक्छाओं को छोड़ कर एसकूल और कॉलेजों को 31 मार्ज तक बंद करने का फैसला किया है च स्कूलों कोलेजों और सिनेमा घरों को अहतियाती तोर पर 31 मार्ज तक बंद रखने की घोसना किया है गुरुबार को घोसना किया दिली के मुख मंतरी अर्विंद के जिरिवाल उप राजेपल अनिल बैजल मित्रों आप से पूछे दिली का उप राजेपल कौन है तो यह अनित बैजल जी और सिर्ष सरकारी अधिकारियों की उच अस्तरिय बैठे के बाद यह फैसला लिया गया है केंद्र और राज्यों के सरकारे को फैलाने से रोकने के लिए कमरकस रही है इसी बीच परधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी ने देश वास्यों से अपील की है कि वे 46 लोग और करीब 1.25293 यानि कि 1,25,233 में लोगों इसके संक्रमन की पुष्टी हुई है यानि कि 1,25,233 में लोग करोना वायरेस में पोजेटी पाई गई है चीन के एक अधिकारी ने गुरुवार को आरोप लगाया कि संभवता अमेर्की सेना ही करोना वायरेस वुहान लेकर आई है दुनिया भर में इस जानलेवा वायरेस के तेजी से बढ़ते प्रसार की प्रिष्ट भूमी में दोनों देशों के बीच जारी वाक यूद के दोरान यह बताया गया कि चीन के सरकारी अखवार गलोबल टाइम्स ने गुरुवार को अपनी खवर में लिखा की सुचनाओ के अनुसार अमेर्की रोग नियंतरन एब अमलो रोग थाम के अंदर सी डी सी के नेदेशक रोबर्ट रेड फिल्ड ने यह माना है कि फुलू के कुछ मरीजों की पहचान में समभवता गलती हुई है और वे करोना वायरेस से गरस्थ है और मित्रों आप लोगों से अगर एक्जामस में पूछे कि भरत का कौनसा पहला राजी जिसने करोना वायरेस को महामारी गोसित किया, महामारी घोसित किया, तो वह है हर्याना कौन सा छात्रों हर्याना तो फिली छात्रों आप लोग कैसा लागा वीडियो जरूर आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में जवाब दीजेगा पसंद आये तो लाइक कीजेगा जय हिन जय भारत जय यूद